आईपीएल 2023 में धमाकेदार मुकाबलों का दौर जारी है। शनिवार को खेले गए एक मुकाबले में लखनऊ सुपर जायंट्स ने दिल्ली कैपिटल को 50 रनों से हरा दिया। एक सौ चौरानवे रनों का टारगेट का पीछा करते हुए दिल्ली की टीम 9 विकेट खोकर 143 रन ही बना सकी। लखनऊ सुपर जायंट्स के जीत के हीरो कैरेबियाई क्रिकेटर काली मेयर्स रहे, जिन्होंने तिहत्तर रनों की शानदार पारी खेली। वहीं इंग्लिश तेज गेंदबाज मार्क वुड ने भी घातक गेंदबाजी करते हुए पाँच विकेट चटकाए। एक सौ चौरानवे रनों का टारगेट का पीछा करते हुए दिल्ली कैपिटल्स की शुरुआत अच्छी रही और डेविड वार्नर ने पृथ्वी शॉ के साथ मिलकर पहले विकेट के लिए इकतालीस रन जड़े। फिर मार्क वुड ने लगातार दो गेंदों पर विकेट चटकाकर दिल्ली को गहरा आघात पहुंचाया। वुड ने पहले पृथ्वी शॉ को बॉल्ड किया, फिर अगली गेंद पर मिचेल मार्श भी बॉल्ड हो गए। वुड ने अपने अगले ओवर में विकेटकीपर सरफराज खान को के गौतम के हाथों कैच करा दिया। इसके चलते दिल्ली का स्कोर सात ओवर में तीन विकेट पर अड़तालीस रन हो गया। यहाँ से दिल्ली के बल्लेबाज अंत तक संघर्ष करते रहे। हालांकि दिल्ली की ओर से रिले रेशो और डेविड वार्नर ने चौथे विकेट के लिए अड़तीस रन जड़कर पारी को संभालने की कोशिश की, लेकिन ज़रूरी रन रेट काफ़ी बढ़ गया था और दिल्ली की टीम बैकफुट पर आ गई थी। रिले रेशो तीस रन बनाकर रवि बिश्नोई का शिकार बने। फिर रवि बिश्नोई ने रोवमैन पॉवेल को भी एलबीडब्ल्यू आउट कर दिया। चौरानवे रनों पर पाँच विकेट खोने के बाद दिल्ली की उम्मीदें धराशायी हो चुकी थी। डेविड वार्नर ने जरूरी अड़तालीस गेंदों पर छप्पन रन बनाकर कुछ संघर्ष किया, लेकिन यह जीत दिलाने के लिए काफ़ी नहीं था। लखनऊ की ओर से मार्क वुड के पाँच विकेट के अलावा रवि बिश्नोई और आवेश खान ने दो दो विकेट चटकाए।